जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Super study यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एसएससी जीडी कांस्टेबल भर्ती में आप लोगों की जो 25 नंबर की रीजनिंग आने वाली है उसको लेकर आप लोगों की स्कोरिंग टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे और जो पिछले साल जो रीजनिंग से किन टॉपिक से कितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं और इस बार कितने क्या क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, ठीक है, इन पे हम डिस्कस करने वाले हैं। और ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि रीजनिंग ही आप लोगों का सबसे ज़्यादा स्कोरिंग टॉपिक होता है, ठीक है। आप इसमें चाहे तो 25 में 25 नंबर ला सकते हैं। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट जो वीडियो है आप लोगों के लिए लेके आ रहा हूँ मैं। जो आप लोगों के सब्जेक्ट है, है ना, सभी सब्जेक्ट में इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है सभी को यहाँ पर मैं लेके आ रहा हूँ। तो आपने अगर मैथ्स का नहीं देखा था तो देख लीजिएगा, ठीक है। मैंने आप लोगों के जीके जीएस वाले में भी बताया कि आपको किस तरीके से आगे अब पढ़ना है, उसमें कौन कौन से स्कोरिंग टॉपिक है इन चीज़ों पर, ठीक है। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाली अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहे। देखिए सिलेबस आप लोगों ने देख लिया है और उसमें से आप लोगों को अब जो समय बचा है, लगभग आप लोगों के पास तीस दिन का समय बचा है आपके एग्जाम में। अब आप उस दिन में कैसे जो है आप सिलेक्ट करेंगे उन टॉपिकों को जिसको ज़्यादा आप लोगों को फोकस करना है। और एक चीज़ मैं आप लोगों को पहले से हमेशा बोल रहा हूँ कि आप लोगों के पास अब समय ज़्यादा नहीं बचा है, आज से ही प्रैक्टिस जो है करना शुरू कर दीजिए। जी हाँ, प्रैक्टिस सेट खरीद लीजिए। डेली आप लोग जो है एक नहीं तो आप दो दिन के अंतराल में एक प्रैक्टिस सेट हल करिए, टेस्ट दीजिए और कितना आप कर पा रहे हैं उस चीज़ को आप ज़रूर जांचिए। और यहाँ पर मैं बता दूँ आप लोगों को बेस्ट प्रैक्टिस सेट के लिए, बेस्ट प्रैक्टिस सेट की तो यहाँ पर एक चक्षु प्रकाशन का रहने वाला है, ठीक है। ये काफ़ी अच्छा प्रैक्टिस सेट है। इसमें आप देखेंगे तो आप लोगों को 20 प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे, 8 सॉल्व पेपर भी मिल जाएंगे जो पुराने आपके पेपर्स हुए हैं 2019, 15, 13, 11 में। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे इसमें 3200 प्लस आप लोगों को ऑब्जेक्टिव मिल जाएंगे। आप जो है अपने सब्जेक्ट वाइज अगर इसमें जो है सब्जेक्ट वाइज अगर टेस्ट देना चाहते हैं तो यहाँ पर आप दे सकते हैं, ठीक है। ये कुछ इस तरीके से प्रैक्टिस सेट रहेगा, इसको आप जो है ऑनलाइन बुला लीजिएगा, है ना। और आज से ही अपनी प्रैक्टिस शुरू कर दीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अब ज़्यादा समय आप लोगों के पास नहीं बचा है, है ना। तो आप जो है यहाँ से आप टॉपिक वाइज जो है अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं या फिर जो प्रीवियस ईयर पेपर है वो भी यहाँ पर दिए हुए हैं। और इस बुक के साथ साथ जो है चक्षु प्रकाशन में जो आप लोगों के 2018-19 में जो पेपर हुए थे, ठीक है, वो आल शिफ्ट के पेपर का भी जो है आप लोगों को प्रीवियस ईयर बुक मिल जाएगा, ठीक है। उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इसके लिए ऑल इन वन बुक भी जो है आप लोगों को अवेलेबल है, ठीक है। लिंक आपको दिया हुआ है या भी आप किसी भी स्टोर से जो है जाकर आप ले सकते हैं। ये तीनों बुकें आप लोगों को वहाँ पर अवेलेबल हो जाएगी। और प्रैक्टिस सेट तो खास करके आज से ही आप जो है शुरू कर दीजिए, प्रत्येक दूसरे तीसरे दिन आप जो है एक प्रैक्टिस सेट हल करिए, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख लीजिए जो टॉपिक है, ठीक है, और उन टॉपिकों से 2019 वाली जो एग्जाम थी उसमें कौन कौन से क्वेश्चंस कितने पूछे गए थे और क्या लेवल रहा था उन क्वेश्चंस का। कोडिंग डिकोडिंग की अगर बात करते हैं तो एक से लेकर दो क्वेश्चंस आप लोगों को आए हुए थे पिछले बार, जो आप लोगों की हर शिफ्ट में एग्जाम हुई थी, हर शिफ्ट में एक दो क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिलेंगे, ठीक है। सीटिंग जो अरेंजमेंट है, ठीक है, सीटिंग अरेंजमेंट में ही आप लोगों के चार क्वेश्चन आते हैं, तो आप लोगों को इस टॉपिक पर सबसे ज़्यादा ध्यान देना है क्योंकि इस टॉपिक से आपको ज़्यादा प्रश्न आ रहा है। ये पहला टॉपिक हो गया। दूसरा यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो मिसिंग जो टर्न है, ठीक है, उसमें से भी आप लोगों के मिसिंग जो नंबर्स है, ठीक है, उसमें भी आप लोगों के तीन क्वेश्चंस आ रहे हैं, तो यहाँ से आप लोगों को इस टॉपिक को ज़्यादा ध्यान देना है। आज से जो आप लोगों की आगे की रणनीति रहेगी, ठीक है। मैट्रिक्स पे आपको एक नंबर पूछ रहा है, ठीक है, डायरेक्शन से आपको जो है एक नंबर पूछ रहा है, ठीक है, नॉन वर्बल से एक नंबर पूछ रहा है, तो आप इन टॉपिकों पर ज़्यादा ध्यान न दें, इन टॉपिकों को आप जो है छोड़ सकते हैं या फिर आप थोड़ा बहुत ही इन पर ध्यान देंगे तो आपका समय जो है बचेगा, ठीक। अगर बात करते हैं यहाँ पर ऑड जो ऑड एंड आउट जो है, ठीक है, उनसे आप लोगों को तीन से चार क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। ये आपको साहब से सिलेबस में मिल जाएंगे आप लोगों के, इनको आप जो है सिलेबस देख लीजिएगा, उसमें से आप जो है उन टॉपिकों को ध्यान देंगे जिनसे ज़्यादा प्रश्न पूछे जा रहे हैं, ठीक है। अगर यहाँ पर बात करते हैं क्यूब से, तो क्यूब से जो पासा रहता है उसमें आपको एक क्वेश्चन आ रहे हैं, एनोलॉजी से दो क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। एनोलॉजी से दो क्वेश्चन आते हैं तो यहाँ पर आप लोगों को एनोलॉजी को ध्यान देना है, क्योंकि दो से तीन क्वेश्चन भी यहाँ पर इस बार पूछा जा सकता है, क्योंकि एसएससी एनोलॉजी से ज़्यादा क्वेश्चन उठाती है, ठीक। सीरीज़ की बात करते हैं तो सीरीज़ नंबर सीरीज़ है ना, जो लेटर सीरीज़ है, वहाँ से भी आप लोगों को दो से तीन क्वेश्चन आते हैं, तो ये भी आप लोगों के लिए जो स्कोरिंग टॉपिक होगा, स्कोरिंग पॉइंट होगा, तो यहाँ पर आप ज़्यादा ध्यान देंगे सीरीज़ में, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं मिसलेनियस जो सब्जेक्ट टॉपिक होता है, ठीक है, उससे पाँच क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, मिसलेनियस है, तो इस पर आपको ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। जैसे कि मैंने यहाँ पर कौन कौन से टॉपिक बताया, टोटल पच्चीस यहाँ पर क्वेश्चन आते हैं और पच्चीस में आप पच्चीस कर सकते हैं। जैसे कि आपका मिसलेनियस हो गया, ठीक है, सीरीज़ हो गया, इस पर आपको ज़्यादा ध्यान देना, एनोलॉजी हो गया तीन, ठीक है, ऑड एंड आउट से आपको क्वेश्चन बनेंगे, ज़्यादा क्वेश्चन आएंगे, ये टॉपिक आप लोगों को देख लेना अच्छे तरीके से, तीन से चार क्वेश्चन बन रहे हैं। आगे अगर यहाँ पर हम बात करते हैं तो आप लोगों का जो मिसिंग टर्न है, ठीक है, मिसिंग टर्न से टर्म से जो है आप लोगों को तीन क्वेश्चंस आ रहे हैं और आप लोगों का सीटिंग जो है अरेंजमेंट से आप लोगों को चार क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। कोडिंग डिकोडिंग भी आप लोगों को पूछे जा रही है। तो यहाँ पर जो मैंने सात टॉपिक आप लोगों को बताया है, इन सात टॉपिक को भी ही आप लोगों को ज़्यादा फोकस करना है और आपको डेली प्रैक्टिस करिए। मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से जाके आप जो है उसको खरीद लीजिए या फिर आप किसी दुकान से भी खरीद सकते हैं, ठीक है। तो आप आपके पास ज़्यादा समय नहीं बचा है और आगे की तैयारी आप अच्छे से करिए, आपके पास काफ़ी कम समय है, ठीक है। चैनल से जुड़े रहिएगा आगे की अपडेट्स के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।